हाँ भाई, तो कैसे हो जरा एक बार बताएंगे। Good evening everyone, good evening, good evening. तो जरा एक बार मेरे को बताएंगे कैसे हैं सब लोग, ठीक है। अब में से कुछ लोग बोल रहे हैं क्लास नहीं हो रही रेगुलर, कैसे नहीं हो रही भाई? चार वीडियो रिकॉर्ड करके देके गया था तुम लोगों के लिए, है ना, तुम लोगों के लिए रिकॉर्ड करके देके गया था वीडियो, और तुम में से बहुत सारे लोगों ने देखा भी है। और मैं यही चेक कर रहा था कि यार मेरे लाइव पढ़ाने से क्या रिस्पॉन्स है आप लोगों का और रिकॉर्डेड वीडियो पे क्या रिस्पॉन्स है। रीजन क्या है सर, ये क्यों चेक कर रहे थे आपकी लाइव पढ़ाने में क्या रिस्पॉन्स है और रिकॉर्डेड में क्या रिस्पॉन्स है? इसका रीजन ये है लाइव और रिकॉर्डेड चेक करने का, क्योंकि आगे जाके अब देखो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि मैं आपको पूरे टाइम लाइव पढ़ा पाऊं, ऐसा पॉसिबल है अगर आपका टारगेट gate 23 है, बहुत ध्यान से सुनना, अगर आप लोगों का टारगेट जो कि होना भी चाहिए, अगर आप मेरे साथ अभी पढ़ रहे हो तो आपका टारगेट gate 23 भी होना चाहिए, है ना। मैं आ, मैं नहीं जानता हूं कि आप में से कितने लोग बहुत सीरियसली पढ़ रहे हैं, बट अगर आप बहुत सीरियसली पढ़ रहे हैं और अगर आपका टारगेट gate 23 है तो मैं ये पॉसिबल नहीं है कि मैं आपको सारे सब्जेक्ट लाइव पढ़ा पाऊं, ठीक है, इसकी पॉसिबिलिटी बहुत कम है। इसीलिए मैं आप लोगों को कुछ एक सब्जेक्ट डिपेंडेंट, मेरे उस पर डिपेंडेंट है, आप लोगों के रिस्पॉन्स पर डिपेंडेंट है कि आप कुछ एक रिकॉर्डेड वीडियो लाऊंगा जिसको क्रैश कोर्स के नाम से आप लोग देखोगे, बट वो क्रैश कोर्स ना बहुत भारी रहेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसमें सिर्फ और सिर्फ सीधी बात, नो बकवास, टू the point बात करेंगे और रिजल्ट लाएंगे। हमारा कंसर्न क्या है सर, रिकॉर्डेड कहां पे है? अरे इसी चैनल पे तो डाला था, जो आपने यूट्यूब के योद्धा सीरीज देखी होगी, उसमें अभी लास्ट के जो चार लेक्चर देखे हैं वो रिकॉर्डेड वीडियोस थे। नहीं देख पाए, नहीं समझ पाए क्या उस बात को? बोलो हाँ या ना? ठीक है, तो मैं चाहता हूं एक बार जल्दी से शेयर करेंगे हमारा जो ग्रुप है यूट्यूब के योद्धा, जितने भी सो रहे हैं, सोते हुए योद्धाओं को जगाओ। देख रहे हो, ओ भाई क्या तो कर्रा फोटो लगाया है इस बार, है ना, हमारे एडिटर ने कितना कर्रा फोटो लगाया है भाई साहब। ठीक है, तो स्टार्ट करें जरा, आप लोग बोलोगे फिर स्टार्ट करेंगे। जो भी आपके मन में डाउट है पिछले चार लेक्चर का, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं, जिसमें कि मैंने आपको ये बताया था कि हम treatment of water में सेडिमेंटेशन कैसे करते हैं। तो सेडिमेंटेशन के लिए मैंने तीन एनालिसिस बताए आपको। तो एनालिसिस में मैंने आपको बोला कि भाई आपके पास एक कंटेनर है, स्टार्ट करें, स्टार्ट करें, सब रेडी है क्या? <clears throat> Come on everyone. Recorded video SSC JE के लिए देख सकते हैं? बिल्कुल देख सकते हो, बिल्कुल देख सकते हो। कंटेंट वाइज तो बहुत भारी है हमारा कंटेंट, तो किसी भी एग्जाम, आज मैं आज पेड क्लास ले रहा था, एक स्टूडेंट पूछा कि एचपीसीएल का पेड क्लास ले रहा था, एक स्टूडेंट पूछा सर थर्टीन के बाद तो शो नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो रहा? थर्टीन फोर्टीन को क्लास नहीं हुई है, फोर्टीन को क्लास हुई है, फिफ्टीन सिक्सटीन क्लास नहीं हुई है, फोर्टीन क्लास हुई है, फिफ्टीन सिक्सटीन क्लास नहीं हुई है।
रिकॉर्ड में मजा नहीं आता है। अच्छा, रिकॉर्डेड में मजा नहीं आता है, पर कुछ वीडियोस तो रिकॉर्डेड देखना पड़ेंगे यार, कुछ वीडियोस रिकॉर्डेड देखना पड़ेंगे, ठीक है। तो एक बार जरा शेयर कर देंगे वापस से, हमारे जितने सोते हुए चीते हैं जिनको ये पता नहीं है कि pratik sir वापस आ गए हैं, उन लोगों के साथ एक बार शेयर कर देंगे और फिर हम अपनी बातों को शुरू करते हैं। तो चलो मैं पहले आप लोगों से बीच बीच में बात भी करते जाऊंगा और चीजें सिखाते भी जाऊंगा कि कैसे चीजें देख रहे हैं हम लोग। तो चलिए आइए बातों को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे, अरे यार, अरे अरे ऐसे में तो मजा ही नहीं आएगा, हमारा पूरा बर्बाद हो गया पीपीटी। रुको जरा, ऐसे में तो मजा ही नहीं आएगा। प्लेन बोर्ड पे तो हम पढ़ा ही नहीं सकते, प्लेन बोर्ड पे नहीं पढ़ा सकते, है ना। तो हम क्या करेंगे, इसी पे पढ़ाने की कोशिश करेंगे आपको, ठीक है, इसी पे पढ़ाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। एक सेकंड रुकिएगा बस, एक सेकंड का समय और चाहिए आप लोगों से। जी सर, पंद्रह नहीं हुआ है, पंद्रह नहीं है, हाँ पंद्रह नहीं है, पंद्रह सोलह मैंने क्लास नहीं ली थी, बस पंद्रह सोलह को क्लास नहीं है, बाकी आपको क्लासेस देखने को मिलेगी, ठीक है। क्योंकि हम गए हुए थे घर, है ना, हम गए हुए थे घर रक्षाबंधन के लिए और आपके लिए वीडियो रिकॉर्ड करके गए थे ताकि आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं हमारी बातों को। Your voice gives us more energy to learn and thank you. ओ भाई कर रहा sir ji, please my humble request, irrigation engineering का मैराथन कब लोगे? इरिगेशन इंजीनियरिंग का मैराथन पड़ा हुआ है, प्लेलिस्ट में जाओगे मिल जाएगा, इरिगेशन का पड़ा हुआ है। सर प्लेलिस्ट अपडेट करा दीजिए। यस, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली है जिसको मैं अपडेट करा दूंगा आप लोगों के लिए। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। हमारे सारे चीते आ चुके, सारे तो नहीं आए हैं बट धीरे धीरे जैसे जैसे उन तक खबर पहुंचती जाएगी वो लोग आते जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आइए बातों को शुरू करते हैं। तो मैं सबसे पहले ये बात करता हूं यार कि मैंने आप लोगों को कहाँ पे छोड़ा था और क्या चीज सिखाई थी जो आप लोगों को वीडियोज में देखने को मिली होगी। तो मैंने आपको क्या सिखाया, मैंने आपको ये सिखाया कि देखिए जब भी हम एक बात करते हैं, किसकी बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, एक छोटा सा क्विक रिवीजन मारते हैं, जो हम सीखे थे उसका एक क्विक रिवीजन मारते हैं। तो हम सेडिमेंटेशन के बारे में बात कर रहे थे। हम किसके बारे में बात कर रहे थे? सेडिमेंटेशन के बारे में बात कर रहे थे। अब सेडिमेंटेशन में मैंने आपको एक और चीज सिखाई, सेडिमेंटेशन का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है। तो मैंने आपको बोला कि यार सेडिमेंटेशन का एग्जैक्ट मीनिंग बोलता है कि आपके जो भी पार्टिकल पानी में अवेलेबल है आप उनको पानी से कैसे बाहर निकाल रहे हैं, है ना। आप उसको टैंक में, एक टैंक यूज कर रहे हैं। सेडिमेंटेशन का मतलब होता है removal of suspended particle from the water. जो भी आपका सैंपल है उसमें से सस्पेंडेड पार्टिकल को रिमूव करने की प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, तो उसमें से पार्टिकल को रिमूव करने की प्रोसेस को हम सेडिमेंटेशन बोलते हैं। और मैंने बोला जो टैंक यहाँ पे यूज किया जाता है उस प्रोसेस के लिए, उस प्रोसेस, उस टैंक को क्या बोलते हैं हम लोग, तो मैंने बोला उस टैंक को हम लोग सेडिमेंटेशन टैंक बोलते हैं। मैंने बोला उस टैंक को हम क्या बोलते हैं, सेडिमेंटेशन टैंक बोलते हैं, ठीक है सर।
ठीक है, आज सर दो तीन क्लास का रिवीजन ही ले लीजिए, जैसा आप चाहो, जैसा आप चाहो, मेरे को कोई इशू नहीं है। आज लास्ट की दो तीन क्लास को मैं आपको कंक्लूड कर देता हूं। अगर आप चाहते हो कि लास्ट की दो तीन क्लास कंक्लूड कर दो सर, तो मैं आपको कंक्लूड कर देता हूं लास्ट की दो तीन क्लास, है ना। आप लोगों के ऊपर है, जैसा आप चाहोगे वैसा हो जाएगा। तो चलिए आइए मैं आपको कुछ चीजें सिखाता हूं, आप लोगों को भी मजा आएगा मेरे साथ पढ़ने में, आप लोगों को भी मजा आएगा मेरे साथ पढ़ने में। तो चलिए आइए हम सेडिमेंटेशन के लास्ट दो तीन क्लास की एक बात करते हैं। तो मैंने आपसे क्या बोला, यहाँ पे बहुत ध्यान से देखिएगा और समझने की कोशिश करिएगा। तो मैंने बोला यहाँ पे अगर हम ओरिजिनली बात कर रहे हैं तो हम ये बोल रहे हैं कि ये जो टैंक है, ये जो टैंक है आपके पास, इसकी हाइट हमने कितनी कंसिडर करी है, तो मैंने बोला इसकी हाइट हमने कैपिटल एच कंसिडर करी है। मैंने बोला जो ये इसका लेंथ है वो हमने कितना कंसिडर किया है, तो मैंने बोला इसकी लेंथ हमने एल कंसिडर करी है। मैंने बोला अगर इसके क्रॉस सेक्शन की बात करते हैं तो देखिएगा इसका क्रॉस सेक्शन आपको ऐसा दिख रहा होगा, है ना, इसका क्रॉस सेक्शन आपको ऐसा दिख रहा होगा, जिसकी विड्थ की अगर मैं बात करूंगा तो बी दिख रहा होगा। ये कैसे दिख रहा होगा, तो मैंने बोला ऐसा मान लीजिए, ये देखिए जरा, ये अभी ऐसा है, ये अभी ऐसा है आपके पास टैंक। अब मैंने जब टैंक को घुमा के देखा तो मेरे को ये दिख रहा है, तो मेरे को ये दिख रहा है, ठीक है। टैंक को जब मैंने घुमा के देखा तो मेरे को ये दिख रहा है, और ऐसे में टैंक ऐसा रखा हुआ है। क्लियर है ये बात? ठीक है सर, ये बात भी हमारे समझ में आई। तो इस तरीके का कुछ टैंक हमको देखने को मिलता है। मैंने बोला यहाँ पे एक बॉटम में लेयर फॉर्म होती है आपकी। मैंने बोला इस यहाँ पे जो भी आपका सेडिमेंटेशन होगा उसकी वजह से यहाँ पे एक लेयर फॉर्म होती है, ठीक है। उसके लिए हम अलग से स्पेस छोड़ते हैं टैंक में, तो यहाँ पे आपको एक लेयर फॉर्मेशन देखने को मिलता है, ठीक है सर। और वही लेयर मैंने आपको यहाँ पे बनाई है, इस टैंक में मैंने वही लेयर आपको यहाँ पे बनाई है। अब देखो सेडिमेंटेशन के लिए हमने बोला कि हम यहाँ पे एक वर्ड यूज करते हैं। मैंने आपको जब भी पढ़ाया लास्ट लेक्चर में आपने सुना होगा, एक वर्ड यूज करा सरफेस ओवरफ्लो रेट। मैंने बोला आपने मेरे साथ में एक वर्ड सुना surface overflow, surface overflow rate. Now ये सरफेस ओवरफ्लो रेट क्या है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। तो सरफेस ओवरफ्लो रेट क्या है, तो हम कोई भी एक कंसर्न्ड साइज पार्टिकल सिलेक्ट करते हैं। तो मैंने बोला हम एक क्या करते हैं, कंसर्न्ड साइज पार्टिकल सिलेक्ट करते हैं। तो जो भी हमारा स्टडी पार्टिकल होगा जिसके बारे में हमको जानना है वो है हमारा कंसर्न्ड, वो है हमारा कंसर्न्ड साइज पार्टिकल। और उस कंसर्न्ड साइज पार्टिकल की जो भी वेलोसिटी होगी, उस कंसर्न्ड साइज पार्टिकल की जो भी वेलोसिटी होगी, उस वेलोसिटी को हम बोलते हैं सरफेस ओवरफ्लो रेट। मतलब उस वेलोसिटी को हम क्या बोलते हैं, सरफेस ओवरफ्लो रेट बोलते हैं। मैंने बोला ठीक है, बहुत शानदार, <laughs> ठीक है। तो मैंने यहाँ पे एक और चीज बताई आपको, बहुत ध्यान से सुनेगा, वो ये है कि यहाँ पे जो भी मेरा कंसर्न्ड साइज पार्टिकल है, उस कंसर्न्ड साइज पार्टिकल के साइज को मैं क्या बोल दे रहा हूं यहाँ पे, उसका साइज मैं यहाँ पे कैपिटल डी कंसिडर कर रहा हूं। मैंने बोला उसका कंसर्न्ड साइज पार्टिकल का साइज हमने कितना कंसिडर किया है, तो मैंने बोला जो भी हमारा कंसर्न्ड साइज पार्टिकल है उसका साइज हमने डी कंसिडर किया है, कैपिटल डी, जो कि यहाँ पे रखा हुआ है, है ना, इस सेडिमेंटेशन टैंक में यहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है।
Really all the lectures are awesome, love you. ओ भाई thank you कर रहा, ठीक है। चलिए आगे आगे बात करते हैं। अब ये जो कंसर्न्ड साइज पार्टिकल है इसके ऊपर दो तरीके के फोर्सेस लग रहे होंगे। क्यों? क्योंकि जब हम सेडिमेंटेशन में बात कर रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि दो तरीके के टैंक होते हैं। एक होता है फिक्स्ड टाइप जिसको आप क्वेसेंट टाइप टैंक भी बोलते हैं, और एक होता है कॉन्टिन्यूअस फ्लो टाइप टैंक। एक होता है आपका continuous flow type tank, continuous flow type tank, ठीक है, कॉन्टिन्यूअस फ्लो टाइप टैंक। तो मैंने बोला अभी जो मैं बात कर रहा हूं आपसे horizontal continuous flow type tank की बात कर रहा हूं। मैं अभी जो बात कर रहा हूं आपसे वो horizontal continuous flow type tank की बात कर रहा हूं। तो जब भी यहां पे यहां पे बात करूंगा, इस सेडिमेंटेशन टैंक में बात करूंगा, तो आपका वाटर ऑलवेज फ्लोइंग कंडीशन में होगा, आपका वाटर रुक नहीं रहा होगा। जब हम फिक्स्ड टैंक की बात करते हैं तो आपका वाटर 24 घंटे के लिए एक टैंक में रखा जाता है ताकि वहां से सस्पेंडेड पार्टिकल्स को रिमूव किया जाए। लेकिन जब हम horizontal continuous flow type sedimentation tank की बात करते हैं तो पानी हमेशा मूविंग कंडीशन में होता है, पानी हमेशा मूविंग कंडीशन में रहेगा। तो हम उस पार्टिकल के ऊपर क्या-क्या फोर्सेस लगने वाले हैं उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो इस पार्टिकल के ऊपर जो एक फोर्स लग रहा होगा वेलोसिटी ऑफ फ्लो बोलते हैं, वीएफ बोलते हैं इसको। और यहाँ पे ये जो वेलोसिटी है, ये जो यहाँ पे टैंक में लग रही होगी, इसको सेटलिंग वेलोसिटी बोलते हैं। तो मैंने बोला इसको वेलोसिटी ऑफ फ्लो बोलते हैं और इसको सेटलिंग वेलोसिटी बोलते हैं, velocity of flow and settling velocity, ठीक है सर। मैंने बोला अगर ये समझ में आया तो देखो एक फोर्स लग रहा है इस डायरेक्शन में, एक फोर्स लग रहा है इस डायरेक्शन में, तो इसका रिजल्टेंट होगा जो हमारे पार्टिकल को सेटल डाउन करा रहा होगा, इसका जो रिजल्टेंट होगा वो हमारे पार्टिकल को सेटल डाउन करा रहा होगा, ठीक है। और ये हमको देखने को मिलेगा रिजल्टेंट, ये हमको देखने को मिलेगा रिजल्टेंट। हमने कंसर्न्ड साइज पार्टिकल बोला है तो वो क्रिटिकल कंडीशन है जो लास्ट में जाके क्या हो रहा होगा, हमारा पार्टिकल सेटल डाउन हो रहा होगा, है ना। हमने बोला कि लास्ट में जाके हमारा पार्टिकल क्या हो रहा होगा, सेटल डाउन हो रहा होगा, ठीक है। तो ये बात तो हमारे समझ में आई। अब मैंने इसके एनालिसिस के बारे में बात करी थी आपसे, अब मैंने इसके एनालिसिस के बारे में बात करी थी, तो इसके एनालिसिस आपको बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरीके से देखने को मिले। जैसे कि इसके एनालिसिस की अगर मैं आपसे बात करता हूं, जैसे कि इसके एनालिसिस की अगर मैं बात करता हूं तो देखिएगा इसका एनालिसिस कैसा देखने को मिलेगा। और यहीं से मैं आपको सारी बातें सिखा जाऊंगा, मेरे को लगता है यहीं से मैं आपको सारी बातें सिखा जाऊंगा जो जो आप सीखना चाहते हैं सेडिमेंटेशन टैंक के बारे में। तो यहाँ पे फिर से एक सेडिमेंटेशन टैंक बनाते हैं, तो यहां से फिर से एक सेडिमेंटेशन टैंक बनाते हैं। ये रहा मेरा एक सेडिमेंटेशन टैंक, बहुत ध्यान से देखना। मैंने बोला अगर मैं इस टैंक में, ये है मेरा कंसर्न्ड साइज पार्टिकल जो कहाँ रखा हुआ है, यहाँ रखा हुआ है, रेड कलर से दिख रहा है। मैंने बोला इसकी हाइट की अगर मैं बात कर रहा हूं तो कंसर्न्ड साइज पार्टिकल की हाइट जो मैं कंसिडर कर रहा हूं वो कैपिटल एच कंसिडर कर रहा हूं। मैंने बोला इसकी जो लेंथ मैं कंसिडर कर रहा हूं वो एल कंसिडर कर रहा हूं, ठीक है भाई, ऑसम। तो यहां पे बहुत ध्यान से देखिएगा, तो इसकी जगह अब मैं क्या कर रहा हूं, एनालिसिस, फर्स्ट एनालिसिस कर रहा हूं। If particle If particle having size, if particle having size, having size bigger than concerned size particle, if particle having size bigger than concerned size particle, इसका मतलब यह है कि अगर आपके पार्टिकल की साइज जो है कंसर्न्ड साइज पार्टिकल, तो आपका जो भी कंसर्न्ड साइज पार्टिकल है उससे बड़ा पार्टिकल अगर पानी में अवेलेबल है तो आपको कैसा सेटलमेंट देखने को मिलेगा, वो पार्टिकल रिमूव होंगे या नहीं होंगे या पहले रिमूव हो जाएंगे, वो देखना चाहते हैं। ठीक है, वो पार्टिकल पहले रिमूव होंगे या नहीं होंगे या जैसा होगा वैसा हम देखना चाहते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं, तो चलिए आइए देखते हैं कि अगर पार्टिकल का साइज बड़ा होगा तो वो सेटल डाउन होंगे या नहीं होंगे। ठीक है, तो मैंने बोला यहां से अगर मैं बात करना स्टार्ट करता हूं तो यहां पे मैंने क्या बोला, कंसर्न साइज पार्टिकल डी है जो किस हाइट पे है, एच हाइट पे है। इसकी जगह अब मैं एक दूसरा पार्टिकल ले रहा हूं, इसकी जगह अब मैं दूसरा पार्टिकल ले रहा हूं, उस पार्टिकल का साइज डी डैश है और जो किस हाइट पे रखा है, एच हाइट पे रखा है। मैंने बोला दूसरा पार्टिकल ले रहा हूं जिसका साइज डी डैश है और किस हाइट पे रखा है, एच हाइट पे रखा है। तो मैंने बोला ये डी डैश पार्टिकल आपका ग्रीन कलर का दिख रहा होगा, तो मैंने बोला ये आपका D dash particle green colour का दिख रहा है, ये कंसर्न साइज से बड़ा पार्टिकल है, यस सर। इसका साइज कितना है, डी डैश है। ठीक है, मैंने बोला इसके ऊपर जो फोर्सेस लग रहे होंगे वही सेम फोर्सेस लग रहे होंगे जो आपको देखने को मिले। मैंने बोला यहाँ पे जो वेलोसिटी लग रही होगी वो वेलोसिटी ऑफ फ्लो होगी और यहाँ पे जो वेलोसिटी लग रही है वो वेलोसिटी सेटलिंग वेलोसिटी आपको देखने को मिलेगी। ठीक है सर, मैंने बोला अगर इसकी सेटलिंग वेलोसिटी के बारे में मैं आपसे बात करता हूँ, वेलोसिटी ऑफ फ्लो तो ठीक है, मैं इसकी सेटलिंग वेलोसिटी के बारे में आपसे बात करता हूँ तो आपको ये बात समझ में आएगी कि इसकी जो आपका कंसर्न साइज पार्टिकल है उसकी सेटलिंग वेलोसिटी को मैं वीएस बोल देता हूँ। वीएस क्या है, settling velocity of concerned size particle. VS क्या है, settling velocity of, settling velocity of concerned size particle, concerned size particle क्या है, velocity of concerned size particle. और मैंने बोला यहां से अगर मैं बात करता हूं वीएस डैश बोल देता हूं किसको, तो मैंने बोला ये वीएस डैश है settling velocity of bigger size particle, settling velocity of, velocity of bigger size particle है ना, जो इससे बड़ा है, bigger size particle, settling velocity of bigger size particle. तो अब अगर हम यहां पे ध्यान से देखते हैं तो क्या आपको ये बात समझ में आती है? बहुत ही ध्यान से देखना और हर एक पॉइंट को समझने की कोशिश करना, ठीक है, बहुत ध्यान से देखना और हर एक पॉइंट को समझने की कोशिश करना। और मेरे जितने भी स्टूडेंट हैं उन लोगों से मैं बोल रहा हूं कि एक भी मिनट के लिए क्लास से बाहर कदम मत रखना, एक भी मिनट के लिए क्लास से बाहर कदम मत रखना। ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं gate 2023 में आप लोगों को किस तरीके से एक बहुत ही अच्छा स्कोर अचीव करवाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। तो बहुत ध्यान से सुनना है, एक भी पॉइंट, एक भी मिनट के लिए क्लास से बाहर नहीं जाएंगे। तो चलो आओ, तो मैंने बोला क्या आपको ये पता है कि डी डैश जो है वो बड़ा है डी से? क्या आपको ये बात पता है डी डैश जो है वो बड़ा है डी से? ठीक है सर, अगर डी डैश डी से बड़ा है तो क्या आपको यह समझ में आता है कि वीएस डैश जो होगा वो छोटा होगा या बड़ा होगा? आप आंसर करेंगे। मेरे को ये बताइए, settling velocity VS dash of VS dash किसका है? Settling velocity of bigger size particle and VS is the settling velocity of concerned size particle. तो मेरे को बताइए वीएस डैश बड़ा होगा या छोटा होगा वीएस से? वीएस डैश बड़ा होगा छोटा होगा वीएस से? सर वीएफ बस continuous flow type sedimentation tank में लगेगा। यस करेक्ट है ये। तो वीएस डैश बड़ा होगा या छोटा होगा वीएस से? तो मैंने बोला वीएस डैश बड़ा होगा वीएस से। क्यों? क्योंकि मेरा स्टोक्स लॉ बोलता है, क्योंकि मेरा स्टोक्स लॉ बोलता है, क्योंकि मेरा स्टोक्स लॉ बोलता है कि साइज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ना। Settling velocity is equal to G minus one gamma W D square divided by eighteen mu. तो साइज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, इसलिए हमने देखा कि वीएस डैश जो होगा वो बड़ा होगा वीएस से। ठीक है रिया, बहुत ध्यान से सुनो। लायन, क्या नाम है तुम्हारा? लायन अरुणेश, बहुत ध्यान से सुनो। तो वीएस डैश जो होगा वो बड़ा होगा वीएस से। ठीक है, क्यों? क्योंकि साइज बड़ा है। क्यों? क्योंकि साइज बड़ा है, साइज बड़ा है। D dash is greater than D, तो VS dash is greater than VS. ठीक है, यहां तक ठीक है, बहुत परफेक्ट। तो अगर ये समझ में आता है कि वीएस डैश बड़ा है वीएस से, तो अब हम यहाँ पे एक चीज देखते हैं जिसको बोलते हैं हम डिटेंशन टाइम। तो मैंने बोला नेक्स्ट, अब मैं आपको यहाँ पे एक चीज दिखा रहा हूं जिसको हम बोलते हैं डिटेंशन टाइम टीडी। तो TD is the detention time, TD is the detention time for, detention time किसके लिए है? TD is the detention time for, किसके लिए detention time for? For concerned size particle, concerned size particle के लिए। TD is the detention time for concerned size particle. और मैंने बोला इसी की जगह अगर मैं आपसे बात करता हूं, टीडी, टीडी हो गया, इसी की जगह अगर मैं आपसे बात करता हूं किसके बारे में, टीडी डैश बोलता हूं अगर मैं, तो टीडी डैश क्या है? It is detention time of, it is detention time, it is detention time of concerned, oh sorry, big, bigger size particle, it is detention time of bigger size particle. बड़े साइज का जो पार्टिकल है उसका डिटेंशन टाइम क्या है, बड़े साइज का जो पार्टिकल है उसका डिटेंशन टाइम क्या है। तो TD dash is the concern. ठीक है, when particle dia is more than the more distraction will come in settlement. एक सेकेंड चिन्मय, इस बात पे भी अपन आंसर करेंगे। चिन्मय इस बात को बहुत ही ध्यान से सुनना, आपने जो स्टेटमेंट बोला है इस पे भी मैं अभी आपसे बात करूंगा, ठीक है, है ना। मैंने आपको अजम्पशन नहीं बताया, मैंने सोचा कि आपको लास्ट क्लास में बता चुका था इसलिए मैंने कुछ बात नहीं करी, बट स्टिल आपने पूछा है इसलिए आपको आंसर करा जाएगा।
ठीक है, तो अगर आपको ये बात समझ में आती है, टीडी डैश है detention time of bigger size particle और टीडी है detention time of concerned size particle. तो अगर मैं यहां से आपसे बात करता हूं तो आपको समझ में आता है डिटेंशन टाइम। डिटेंशन टाइम पहले होता क्या है, सबसे पहले वो जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि डिटेंशन टाइम क्या होता है। तो मैंने आपसे बोला कि डिटेंशन टाइम क्या होता है, मैंने आपसे बोला कि जितनी देर भी आपका पार्टिकल इस टैंक में रहने वाला है, जितनी देर भी आपका टैंक, आपका पान, आपका पार्टिकल इस टैंक में रहने वाला है, उस टाइम को मैं डिटेंशन टाइम बोल रहा हूं। जितनी देर भी आपका पार्टिकल इस टैंक में रहने वाला है उस, उस, उसको मैं डिटेंशन टाइम बोल रहा हूं। अब ये निकल कैसे रहा होगा, या तो ये सेटल डाउन हो जा रहा होगा या तो इस टैंक से बाहर आ जा रहा होगा, वो है डिटेंशन टाइम। या तो इस टैंक से बाहर आ जा रहा होगा, व्हाइट वाला दिख नहीं रहा है, ठीक है, तो मैंने बोला ये तो ये इस टैंक से बाहर आ जा रहा होगा या तो इस टैंक में सेटल डाउन हो जा रहा होगा, वो रिप्रेजेंट करेगा डिटेंशन टाइम को। तो जितनी भी देर आपका पार्टिकल टैंक में रहने वाला है वो रिप्रेजेंट करता है डिटेंशन टाइम को, ठीक है सर। तो मैंने बोला यहां पे ये जो दिख नहीं रहा है उसको लिख देता हूं, ये टीडी बोला था मैंने, टीडी बोला था मैंने, TD dash detention time of, detention time of bigger size particle, of bigger size particle, detention time of bigger size particle, ये बोला था मैंने आपसे, ठीक है, ठीक है। अब दिख रहा है सबको, अब दिख रहा होगा, ठीक है। तो मैंने बोला यहां से अगर हम यूज करते हैं, तो मैंने बोला यहां से अगर हम यूज करते हैं तो यहां पे बहुत ध्यान से देखिएगा। तो मैंने बोला ये है टीडी डैश, मैंने आपसे बोला। अब ये जो पार्टिकल है ये हम किस डायरेक्शन में बात कर रहे हैं, सेटलिंग वेलोसिटी की बात कर रहे हैं। और अगर हम सेटलिंग वेलोसिटी की बात करते हैं और हम बचपन से ये बात जानते हैं कि स्पीड इज इक्वल टू किसके बराबर, तो बचपन से हम जानते हैं कि speed is equal to distance upon में टाइम के बराबर। स्पीड इज इक्वल टू किसके बराबर, तो speed is equal to distance upon में टाइम के बराबर। और मैंने बोला अगर मैं टाइम की बात करता हूं, मेरे को टाइम निकालना है, तो टाइम इज इक्वल टू किसके बराबर, मैंने बोला डिस्टेंस अपॉन में स्पीड के बराबर, ये हम बचपन से जानते हैं। तो मैंने बोला अगर मैं सेटलिंग वेलोसिटी की बात कर रहा हूं, मतलब मैं इस डायरेक्शन में बात कर रहा हूं, तो लेंथ कितना चलना पड़ेगा इसको सेटल डाउन होने के लिए पार्टिकल को, कोई से भी पार्टिकल डी साइज या डी डैश पार्टिकल को सेटल डाउन होने के लिए कितना साइज चलना पड़ेगा, एच डिस्टेंस चलना पड़ेगा। कितना चलना पड़ेगा, एच डिस्टेंस चलना पड़ेगा। तो मैंने बोला अगर मैं टीडी की बात करूंगा, detention time of concerned size particle, TD is equal to H distance upon में स्पीड, स्पीड इज वीएस के बराबर। सिमिलरली मैं यहां से टीडी डैश की बात करता हूं तो टीडी डैश एच ही डिस्टेंस चलना पड़ेगा, लेकिन किस स्पीड से चलना पड़ेगा, आपने बोला वीएस डैश से चलना पड़ेगा। तो मेरे को ये बताओ, detention time is H by VS for concerned size particle and TD dash for bigger size particle, TD dash for bigger size particle. तो मेरे को बताइए कौन बड़ा होगा, टीडी बड़ा होगा या टीडी डैश बड़ा होगा, जल्दी से बताइए।
टीडी बड़ा होगा या टीडी डैश बड़ा होगा? एक बहुत ही गजब की बात आप लोगों तक पहुंचेगी, आप फैन हो जाओगे, इस तरीके से बताया ही आपको, आप फैन हो जाओगे। मैंने बोला ना आपका एक एक मिनट इस स्क्रीन पे जो आप मेरे साथ बिता रहे हो, उस उस एक एक मिनट को बहुत अमेजिंग बनाने की कोशिश करूंगा मैं। तो कौन सा बड़ा होगा? किसी एक बच्चे ने बोला टीडी बड़ा होगा। अरे गधो, टीडी कैसा बड़ा होगा? अगर डिनोमिनेटर बड़ा है, डिनोमिनेटर, हाँ टीडी बड़ा होगा, सॉरी सॉरी सॉरी, टीडी बड़ा होगा क्योंकि वीएस डैश बड़ा है, यस। तो आपको क्या देखने को मिलेगा? TD is greater than TD dash, TD is greater than TD dash, TD बड़ा है टीडी डैश से, और अगर टीडी बड़ा है टीडी डैश से, क्यों? क्योंकि डिनोमिनेटर बड़ा है और denominator is inversely proportional to TD dash, तो टीडी डैश छोटा होगा और टीडी बड़ा होगा, तो TD is bigger than TD dash. और अगर टीडी टीडी डैश से बड़ा है, बहुत ध्यान से सुनिए, और अगर टीडी टीडी डैश से बड़ा है, इसका मतलब ये बोला जा रहा है आपसे, इसका मतलब ये बोला जा रहा है आपसे कि जो कंसर्न्ड साइज पार्टिकल है वो टैंक में ज्यादा समय के लिए रहेगा। जो आपका कंसर्न्ड साइज पार्टिकल है <laughs> जो आपका कंसर्न्ड साइज पार्टिकल है वो टैंक में ज्यादा समय तक रहेगा comparative to comparative to bigger size particle. इसका मतलब यह है रिवर्ट में कि इसका मतलब यह है कि जो आपका टीडी डैश पार्टिकल है वो जल्दी सेटल हो जाएगा, टीडी डैश पार्टिकल जल्दी सेटल हो जाएगा comparative to T concerned size particle. तो हमको यह समझ में आया कि as TD is greater than TD dash, इसका मतलब है bigger size particle, bigger size particle, size particle particle will settle early, will settle early, है ना। कंसर्न बिगर साइज पार्टिकल क्या होगा, जल्दी सेटल हो जाएगा। अगर बिगर साइज पार्टिकल जल्दी सेटल हो जाएगा तो एक और बात को बहुत ध्यान से सुनेगा, है ना, ठीक है। तो बिगर साइज पार्टिकल जो है वो जल्दी सेटल हो जाएगा। इसका मतलब मैं ये बोलना चाहता हूं कि आपने ये देखा कि TD is greater than TD dash, TD is greater than TD dash, मतलब मैंने आपको क्या बताया कि bigger size particle will settle early, bigger size particle, bigger size particle will settle early, will settle early, ठीक है, जल्दी सेटल डाउन हो जाएगा, will settle early, ठीक है सर। मैंने बोला आपको टैंक देखने को मिला था, हाँ सर, फिर से देखो इस टैंक को और कुछ बातें समझने की कोशिश करो। ये रहा वो टैंक, ठीक है, फिर से देखो इस टैंक को। कंसर्न्ड साइज पार्टिकल कौन सा है? ये रहा सर। क्या साइज है कंसर्न्ड साइज पार्टिकल का? मतलब कंसर्न्ड साइज पार्टिकल का साइज है डी, जो किस हाइट पे है? एच पे। मैंने बोला बिगर साइज पार्टिकल को लाओ, बिगर साइज पार्टिकल यहीं पे रख दिया हमने, इसका साइज कितना है? डी डैश, किस हाइट पे? एच पे।
मैंने बोला अब जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे ध्यान से देखना, मैंने बोला एच हाइट क्या है, ये है आपकी एच हाइट। मैंने बोला ये लेंथ कितनी है इस टैंक की, आपने बोला एल लेंथ है इस टैंक की, ठीक है। ये जो कंसर्न्ड साइज पार्टिकल ये कैसे सेटल डाउन हो रहा होगा, तो आपका जो कंसर्न्ड साइज पार्टिकल है वो इस तरीके से कुछ सेटल डाउन हो रहा होगा। जो कंसर्न्ड साइज पार्टिकल है वो इस तरीके से कुछ सेटल डाउन हो रहा होगा। लेकिन इसी की जगह अब मेरे को ये देखना है कि ये जो बिगर साइज पार्टिकल है ये कैसे सेटल डाउन होगा, ठीक है, ठीक है। अब हमको ये देखना है कि ये जो बिगर साइज पार्टिकल है ये कैसे सेटल डाउन होगा। बहुत ध्यान से सुनेगा, है ना, ये बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। ये आप आगे आने वाले जितने भी क्वेश्चन देखोगे, परसेंटेज रिमूवल ऑफ पार्टिकल एक कंसेप्ट आएगा आपके पास, परसेंटेज रिमूवल ऑफ पार्टिकल, जिसका मैंने क्वेश्चन भी कराया लास्ट लास्ट वीडियोस में, आप अगर देखोगे तो लास्ट चार वीडियोस में इसका क्वेश्चन भी देखने को मिल जाएगा। तो वहां पे इसकी आपको बहुत जरूरत पड़ेगी, वहां पे आपको इसकी बहुत जरूरत पड़ेगी। तो यहां से हम देखना स्टार्ट करेंगे। तो चलिए आइए, यहां से हमने देखा कि ये है आपका कौन, मैंने बोला ये है आपका कंसर्न्ड साइज पार्टिकल के बारे में बात करी, ये वीएफ था और ये वीएस था। लेकिन अगर मैं particle settle at, settle at कहाँ सेटल होता है, एल पे, एल डिस्टेंस पे सेटल होता है। तो मैंने बोला ये डिस्टेंस एल कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो मैंने बोला ये डिस्टेंस एल कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो आप बचपन से ये बात जानते हो, बहुत ध्यान से सुनेगा, आप बचपन से ये बात जानते हो कि स्पीड इज इक्वल टू किसके बराबर, मैंने बोला डिस्टेंस अपॉन में टाइम के बराबर। आप बचपन से ये बात जानते हो स्पीड इज इक्वल टू किसके बराबर, तो speed is equal to distance upon में टाइम के बराबर। अगर मैंने बोला कि मेरे को डिस्टेंस कैलकुलेट करना है तो आप ये देखोगे कि डिस्टेंस इज इक्वल टू किसके बराबर, तो distance is equal to speed into time के बराबर। डिस्टेंस किसके बराबर, स्पीड इनटू टाइम के बराबर, है ना। बहुत ध्यान से सुनते जाइएगा, हर किसी के बस की नहीं, अगर हर किसी के बस की होती तो यहाँ पे बहुत लोग होते, भीड़ में होते, लेकिन रैंकर्स तो कुछ ही आते हैं ना। आपने देखा होगा कि गेट रैंक आता है तो खुशी कम लोगों को होती है, दुख ज्यादा लोगों को होता है। तो मेक श्योर आप उनमें से ना हो जिन्होंने स्टार्ट करा और फिनिश नहीं कर पाए, ठीक है। मेक श्योर आप उनमें से ना हो जो स्टार्ट किया और फिनिश नहीं कर पाए। तो distance is equal to speed into time के बराबर। मैंने बोला डिस्टेंस कितना लग रहा है, एल, स्पीड कितना है, मैंने बोला इस डायरेक्शन में हम जब बात कर रहे हैं तो इस डायरेक्शन में जो स्पीड है वो वीएफ के बराबर है, मल्टीप्लाइड बाय कितनी देर तक वो रहने वाला है, बोला टीडी देर तक रहने वाला है। यह है इसका L is equal to V F into T D के बराबर, ठीक है। मैंने बोला लेकिन अगर ये तो किसके लिए था, कंसर्न्ड साइज पार्टिकल के लिए। ये किसके लिए बात करी मैंने आपसे, कंसर्न्ड साइज पार्टिकल के लिए बात करी, ये मैंने आपसे कंसर्न्ड साइज पार्टिकल के लिए बात करी। लेकिन इसी की जगह अगर मैं आपसे बिगर साइज पार्टिकल के लिए बात करता हूं कि वो जल्दी सेटल होगा या मतलब इस इस टैंक के बाहर निकल रहा होगा जल्दी या पहले सेटल हो जा रहा होगा, तो जब आप बिगर साइज पार्टिकल की बात करते हो, जब आप बिगर साइज पार्टिकल की बात करते हो तो बहुत ध्यान से सुनेगा, तो मैंने बोला डिस्टेंस हो जाएगा L dash is equal to किसके बराबर, मैंने बोला वेलोसिटी ऑफ फ्लो तो सेम रहने वाला है, मल्टीप्लाइड बाय टी डी डैश के बराबर। मेरे को बताओ वीएफ तो सेम है, वीएफ तो सेम है, और टी डी डैश जो है, वो छोटा है, टीडी डैश जो है आपका, जो टीडी डैश है वो छोटा है टीडी से, तो एल डैश जो है वो एल से बड़ा होगा या छोटा होगा? तो मेरे को बताओ ये जो एल डैश है ये एल से बड़ा होगा या छोटा होगा? कम ऑन एवरीवन, एल बड़ा होगा, वेरी गुड। तो एल इज बड़ा, तो एल बड़ा है एल डैश से, और एल बड़ा है एल डैश से, इसका मतलब शायद मैं आपको ये शो करना चाहता हूं, इसका मतलब शायद मैं आपको ये शो करना चाहता हूं कि जो आपका बिगर साइज पार्टिकल है वो पहले सेटल डाउन हो जाएगा और यहीं कहीं सेटल डाउन हो जाएगा। इसका मतलब ये जो आपका बिगर साइज पार्टिकल है डी डैश और ये डी के लिए, तो आपका बिगर साइज पार्टिकल यहाँ कहीं सेटल डाउन हो जाएगा और जो आपका कंसर्न साइज पार्टिकल है वो आगे जाके सेटल डाउन होगा। तो ये जो डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को हमने बोला किसके बराबर, एल डैश के बराबर। कितने लोगों को ये बात समझ में आई है? तो कितने लोगों को ये बात समझ में आई है? <coughs> कितने लोगों को ये बात समझ में आई है कि बड़े साइज का पार्टिकल अगर कंसर्न साइज पार्टिकल की जगह रख दोगे तो आपका जल्दी सेटल हो जाएगा बड़ा साइज का पार्टिकल। इसका मतलब मेरे को अगर मैं क्वेश्चन के हिसाब से देखूं तो क्वेश्चन के हिसाब से यह समझ में आता है कि ऑल those, इसका इसका एनालिसिस कर लिया आप लोगों ने, तो इसके एनालिसिस से रिजल्ट क्या मिला? इसके एनालिसिस से अब देखो बड़े साइज का पार्टिकल जब यहां था तो जल्दी सेटल हो रहा था, तो कम हाइट पे होगा तो ऑब्वियसली जल्दी सेटल होगा। तो इसका हम लोगों को क्या कंसर्न, मतलब इसका हम लोगों को रिजल्ट क्या मिला है? इसका रिजल्ट हमको यह मिला है कि all those particle having size greater than concerned size particle will settle hundred percent। कोई भी ऐसा पार्टिकल जो दिया रहेगा क्वेश्चन में आपको जिसका साइज कंसर्न्ड साइज पार्टिकल से बड़ा है, जिसका साइज कंसर्न्ड साइज पार्टिकल से बड़ा है, वो 100% सेटल डाउन हो जाएगा। क्या कहते हो? कह दो कि ये बात तुमको समझ में आ गई है। तो आज के बाद कभी भी क्वेश्चन में दिया रहेगा कि कंसर्न्ड साइज पार्टिकल 0.4 mm है, तो कंसर्न्ड साइज पार्टिकल से बड़ा पार्टिकल अगर दिया रहेगा 0.5 mm, 0.6 mm, 0.7 mm, तो 0.4, 0.5, 0.6, 0.7 ये चारों पार्टिकल 100% सेटल होने वाले हैं। इनका फ्रैक्शन में सेटलमेंट नहीं होगा, ये 100% सेटल होने वाले हैं। क्या ये बात क्लियर है? क्या ये बात क्लियर है? कह दो कि हाँ ये बात समझ में आ गई है। कम ऑन एवरीवन, अगर हर किसी तक ये मेरी बात पहुंच गई है तो मेरे को कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आप तक मेरी बात पहुंच गई है। तो मेरे को कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आप तक पहुंच गई है। चमका, सबको चमका ना? मैंने बोला था ना हर किसी के बस की नहीं है, लेकिन जिसको एक बार समझ में आ गया वो गेम प्लेयर है। फिर वो अगर आप में से एक किसी को भी समझ में आ गया है तो वो प्लेयर है फिर। बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार। अब अगर आपको ये बात समझ में आ गई है, ठीक है, अब अगर आपको ये बात समझ में आ गई है तो दूसरा एनालिसिस दिखाऊं। अब जब एनालिसिस पे आ ही गए हैं तो इसका पोस्टमार्टम कर देते हैं, नेक्स्ट लेवल पोस्टमार्टम कर देते हैं इसका। पोस्टमार्टम करें इसका थोड़ा सा और चमका है सबको, तो चलिए आइए इसका पोस्टमार्टम करते हैं।
After eight years of graduation preparing for GATE, possible only because of you. Thank you sir. Oh thank you Anshul, thank you bro, thank you so much यार। डिम्पल बॉय क्यों लिखा है बस ये बता दो मेरे को, डिम्पल बॉय क्यों लिखा है ये बता दो मेरे को, ठीक है। दिमाग के अंदर घुस गया, अभी कहाँ, अभी तो बाकी है, बहुत कुछ बाकी है, सुनते रहो बस। मैंने आपको बोला ना चीता बना दूंगा सबको, है ना, चीता बना देंगे सबको। चलो आओ और बात करते हैं। मैंने क्या बोला था, हर किसी के बस की नहीं, अगर हर किसी के बस की होती तो फिर क्या ही बात होती। तो चलिए आइए बात करते हैं। ये अच्छा लग रहा है कि ये अच्छा लग रहा है कि ये अच्छा लग रहा है, किस पे पढ़ाएं, इस पे पढ़ाते हैं, है ना, एनवायरनमेंट पढ़ रहे हैं, इस पे पढ़ाते हैं। तो मैंने बोला सुनो, फिर अगली बात सुनो, एनालिसिस टू बता रहा हूँ, सेकंड एनालिसिस बता रहा हूँ। तो मैंने बोला अब हम बात कर रहे हैं एनालिसिस टू की बात कर रहे हैं, एनालिसिस सेकंड एनालिसिस की बात कर रहे हैं। अब सेकंड एनालिसिस क्या बोल रहा है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, ओके ओके ओके, ठीक है, बहुत सही, परफेक्ट, ठीक है। तो मैंने बोला देखना आईआईटी में आपका ही नाम चलेगा। अरे हाँ मैं मिलवाने वाला हूँ आपको एक एक स्टूडेंट से, don't worry. मैंने अभी जस्ट उसको मैसेज किया था कि कहाँ है, तो बोला कि मतलब अभी नहीं, दिन में मैसेज किया था तो बोला था लैब में था सर, आईआईटी में ही है। तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग मिलो उससे, अभी वो अपनी लाइफ को एंजॉय करना स्टार्ट किया है, तो आप लोगों को पता रहे, मतलब हम लोग तो सिविल इंजीनियर है ना, तो हम हमेशा प्रॉफिट लॉस देखते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि प्रॉफिट लॉस में आपको पता रहे कि आपको क्या प्रॉफिट मिलने वाला है, ठीक है। तो जस्ट रिसेंट आईआईटी में गया है, मस्त सी फीलिंग होगी उसकी, तो मस्त से देखना कि है ना कि क्या मजा आएगा। सर हमने तो अज्यूम क्या किया कि कंसर्न साइज पार्टिकल टैंक के अंदर लास्ट में सेटल होगा, what if वो बाहर सेटल होगा? आ, पूजा आ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सुनो मेरी बात कि कंसर्न्ड साइज पार्टिकल उसी को बोला जा रहा है जो लिमिटिंग कंडीशन पे होगा, जो लिमिटिंग कंडीशन पे होगा, जो बिल्कुल आपके टैंक के एंड में जाके सेटल हो रहा होगा, जो बिल्कुल आपके टैंक में एंड में जाके सेटल हो रहा होगा, ठीक है, ठीक है, जो एंड में जाके सेटल हो रहा होगा, ठीक है। अच्छा एक बात सुनो, ये विनीत ने मेरा एक पुराना घाव ऐसे कुरेद दिया है, वो ये कि जब पहुंच जाओगे ना वहां पे जहां तुमको पहुंचना है, जब पहुंच जाओगे वहां पे जहां पे तुमको पहुंचना है, तो बताना कि किससे पढ़ के आए हो, ठीक है, बताना कि किससे पढ़ के आए हो। और मेरे को मेरे को कभी भी जब आपको टाइम मिल जाएगा तो मेरे को कॉल करके बताना कि सर पहुंच गए हैं जहां पहुंचना चाहते थे, ठीक है। मेरे को कॉल करके बताना कि पहुंच गए हैं सर जहां पर भी पहुंचना चाहते थे, और उसमें मेरा वन परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है, ये भी बताना कि आपका वन परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन था, ठीक है। चलिए आइए एनालिसिस, सेकंड एनालिसिस की बात करते हैं। पूजा आपको समझ में आ गया जो भी मैं बताना चाह रहा था, ठीक है। मतलब क्वेश्चन में उसी के हिसाब से वैल्यू दिया रहेगा। यस, अभी एक क्वेश्चन भी देखेंगे आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी, ठीक है। आज आज एक क्वेश्चन भी देखेंगे उसी से रिलेटेड, तो आपको पूरी बातें समझ में आ जाएगी, ठीक है। चलिए आइए तो बात करते हैं। तो एनालिसिस टू देख रहे हैं हम लोग। तो ये सेकंड एनालिसिस आपसे क्या बात कर रहा है, तो ये सेकंड एनालिसिस आपसे कुछ इस प्रकार बात कर रहा है। मैंने बोला ये सेकंड एनालिसिस आपसे कुछ इस प्रकार बात कर रहा है, बहुत ध्यान से देखिएगा। तो ये सेकंड एनालिसिस क्या बोल रहा है, तो मैंने बोला यहाँ पे फिर से आपके पास एक टैंक है, तो मैंने बोला ये रहा आपका वो टैंक, मैंने बोला ये रहा आपका वो टैंक, ठीक है, जिसके अंदर यहाँ पे पानी भरा हुआ है, जिसके अंदर आपका सैंपल वाटर भरा हुआ है, ठीक है। आपका नंबर लास्ट में बताइएगा यार, आपको नहीं पता है तो फिर आप गलत जगह हो अभी। ये देखो ये ऊपर ग्रुप लिखा हुआ है GATE Adda247 है ना, उसको ज्वाइन कर लो, ठीक है। इन लोगों को पहले से पता रहता है क्लास है कि नहीं, शायद आपको नहीं पता रहता होगा। चिन्मय, वहां पे वो जो नंबर दिख रहा है कमेंट बॉक्स में पिंड है, उसको ज्वाइन कर लो, वहां से सब कुछ पता चल जाएगा। तो मैंने बोला यहाँ से चलो आओ बात करते हैं। तो ये जो कंसर्न्ड साइज पार्टिकल है आपका, मैंने बोला ये रहा आपका कंसर्न्ड साइज पार्टिकल। जब ये कंसर्न्ड साइज एनालिसिस टू बता रहा हूं मैं आपको, एनालिसिस सेकंड एनालिसिस बता रहा हूं, एनालिसिस सेकंड बता रहा हूं। तो मैंने बोला ये जो आपका कंसर्न्ड साइज पार्टिकल है ये पहले किस हाइट पे था? तो मैंने बोला ये डी साइज का पार्टिकल था, एच हाइट पे था यहाँ पे। तो मैंने बोला आपसे कि ये डी साइज का पार्टिकल था और किसी एच हाइट पे रखा हुआ था, ठीक है सर। मैंने बोला और जब हम इस पे बात करते थे तो इस पे जो वेलोसिटी लगती थी वो इस डायरेक्शन में वी एफ लगती थी और इस डायरेक्शन में वी एस लगती थी, ठीक है सर। और जब ऐसा होता था, जैसे ट्रांसपोर्टेशन रोड पे लिख दिया था, ऐसे आईआईटी में आपका नाम लिख देंगे, ओ आई कर रहा, ठीक है। तो मैंने बोला यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा तो आपको ये समझ में आएगा कि जब सेटल डाउन हो रहा था तो कैसे सेटलमेंट हो रहा था। इस तरीके का सेटलमेंट आपको देखने को मिल रहा था, इस तरीके से आपका पार्टिकल यहाँ पे आके सेटल डाउन हो रहा था, कंसर्न्ड साइज पार्टिकल जो था, ठीक है सर। कंसर्न्ड साइज पार्टिकल मेरा ऐसे सेटल डाउन हो रहा था। Now today what we are doing, we are considering the same size particle. यहाँ पे एनालिसिस टू क्या बोल रहा है, we are considering, we are considering, we are considering the same size particle, we are considering the same size particle, same size particle. हम लोग सेम साइज का पार्टिकल कंसिडर कर रहे हैं at height, at height small h, at height small h. और हमने बोला ये जो स्मॉल एच है it is less than capital H, और हमने बोला ये जो स्मॉल एच है ये कैपिटल एच से कम है, ठीक है। ये जो स्मॉल एच है ये कैपिटल एच से कम है। तो यहाँ पे अब हम कंसर्न्ड साइज पार्टिकल की बात कर रहे हैं, उसको हमने कहाँ कंसिडर कर लिया, सेम साइज का पार्टिकल है, लेकिन आज कहाँ रखा हुआ है, तो आपने बोला ये सेम साइज का पार्टिकल है, डी साइज का पार्टिकल है, लेकिन स्मॉल एच पे रखा हुआ है, लेकिन ये कहाँ रखा हुआ है, स्मॉल एच पे रखा हुआ है। तो हमने ये बोला कि ये डी साइज का पार्टिकल है, लेकिन कहाँ रखा हुआ है, ये स्मॉल एच पे रखा हुआ है। और जब ये स्मॉल एच पे रखा रहेगा तो आपको ये पता है कि h is less than capital H, yes sir. अगर एच कैपिटल एच से कम है तो सेटलिंग वेलोसिटी तो दोनों की सेम रहेगी, बोलो हाँ या ना। सेटलिंग वेलोसिटी सेम रहेगी दोनों पॉइंट पे, बोलो हाँ या ना। Yes sir, settling velocity will remain at same at all the points, क्योंकि पार्टिकल का साइज तो सेम है।
<coughs> क्योंकि पार्टिकल का साइज तो सेम है, तो ये तो सेम रहने वाला है, constant V S is equal to V S रहने वाला है। लेकिन आपको ये बात समझ में आएगी कि जब हम यहाँ पे डिटेंशन टाइम की बात करेंगे टी डी, तो इस पॉइंट पे जो डिटेंशन टाइम है उसको मैं मान रहा हूँ टी डी डैश के बराबर, और इस पॉइंट पे जो टी डी डिटेंशन टाइम है उसको टी डी मान रहा हूँ। तो टी डी यहाँ पे किसकी बात कर रहा है, detention time, detention time, detention time of size D at height capital H, and TD dash is detention time of size small d, sorry, of size d of height small h, at height small h, at height small h। ठीक है सर, ये भी बात हमारे समझ में आई। मैंने बोला अगर आपको ये बात समझ में आती है तो अब जब ये सेटल डाउन हो रहा होगा तो आपको ये समझ में आएगा कि TD is equal to किसके बराबर, time is equal to distance upon speed, तो डिस्टेंस है h अपॉन में वी एस के बराबर। और मैंने बोला यहाँ पे टी डी डैश की अगर बात करोगे तो T D dash is small h upon में वी एस के बराबर। तो कौन बड़ा देखने को मिलेगा आपको इसमें से, जब T D is equal to h upon V S हो गया और T D dash is equal to small h by V S हो गया, तो ये वैल्यू छोटा हो जाएगा, ये वैल्यू छोटा हो जाएगा। तो हमको समझ में आएगा कि T D is bigger than T D dash, T D is bigger than T D dash. इसका मतलब यह है कि जब भी आप अपने पार्टिकल को किसी एच हाइट से लेके स्मॉल एच हाइट पर रख दोगे, जब भी आप अपने पार्टिकल को एच हाइट से स्मॉल एच पर रख दोगे तो पार्टिकल जल्दी सेटल डाउन हो जा रहा है, तो वो पार्टिकल जल्दी सेटल डाउन हो जा रहा है। टी डी डैश छोटा है तो पार्टिकल जल्दी सेटल डाउन हो जा रहा है। ठीक है सर, लेंथ चेक करवाओ सर, लेंथ चेक करवाओ, ऐसे तो मजा नहीं आया। तो मैंने बोला एल अगर मैं बात करता हूं, जो कि एल ये है, तो अगर मैं एल की बात करता हूं तो V F into T D के बराबर, लेकिन अगर मैं बात करता हूं एल डैश के बारे में बात करता हूं तो it is V F into T D dash के बराबर। और जब आपको पता है कि टी डी डैश छोटा है टी डी से, तो एल डैश छोटा होगा एल से। तो इसका मतलब यह है कि जो कि आपका ये जो कंसर्न्ड साइज पार्टिकल है, जो स्मॉल हाइट एच पे रखा हुआ है, वो जल्दी सेटल डाउन हो जाएगा, वो जल्दी सेटल डाउन हो जाएगा। मानते हो इस बात को? वो जल्दी सेटल डाउन हो जाएगा। और किस डिस्टेंस पे सेटल डाउन हो जाएगा? तो मैंने बोला यहां से कितने डिस्टेंस पे, एल डैश डिस्टेंस पे ये सेटल डाउन हो जाएगा, एल डैश डिस्टेंस पे सेटल डाउन हो जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपका कंसर्न्ड साइज पार्टिकल ऊपर की जगह किसी भी स्मॉल हाइट एच पे है तो वो हंड्रेड परसेंट सेटल होगा, तो वो हंड्रेड परसेंट सेटल होगा। क्लियर है ये बात? अगर आप तक ये बात पहुंच गई है तो मेरे को इत्तला करेंगे, अगर आप तक मेरी बात पहुंच गई तो इत्तला करेंगे मेरे को, तो मेरे को इत्तला करेंगे।
तो हंड्रेड परसेंट सेटल हुआ। यहाँ तक तो नॉर्मल बात है। बात यह है कि ये जो दो लाइन आपको देखने को मिलेगी, ये एक दूसरे के पैरेलल देखने को मिलेगी, ये इंपॉर्टेंट बात थी। ये जो लाइन आपको देखने को मिलेगी, ये एक दूसरे के पैरेलल देखने को मिलेगी, ये एक दूसरे के पैरेलल देखने को मिलेगी। क्या यहाँ तक भी समझ में आ गया है? बोलो हाँ। क्या यहाँ तक भी समझ में आ गया है? बोलो हाँ। सर रिकॉर्डेड वीडियो अपलोड करने से पहले हम सबको बता दीजिएगा कि नहीं तो पता नहीं चल पाता है, प्लेलिस्ट भी अपडेटेड नहीं था। प्लेलिस्ट अपडेट करवा देता हूँ आज, ठीक है, प्लेलिस्ट आज अपडेट करवा देता हूँ, प्लेलिस्ट आज अपडेट करवा देंगे, ठीक है। चलिए आइए, यहाँ तक क्लियर है? चलिए आइए, यहाँ तक क्लियर है, बहुत शानदार। अगर यहाँ तक क्लियर है, मजा नहीं आ रहा है यार, कम लोग हैं, मजा नहीं आ रहा है। मैंने आपको बोला था ना ये आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है थर्टी नंबर मेंटेन करना। मैंने आप लोगों को बोला था ना ये आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है तीस का नंबर मेंटेन करना, ठीक है। चलो आओ बात करते हैं और। तो यहाँ तक की बात तो समझ में आ गई होगी आप लोगों को, तो यहाँ तक की बात समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट एनालिसिस देखते हैं, नेक्स्ट एनालिसिस देखते हैं। तो मैं आपसे बात कर रहा हूँ एनालिसिस नंबर थ्री की बात कर रहा हूँ, मैं आपसे एनालिसिस नंबर थ्री की बात कर रहा हूँ। तो अगर मैं थर्ड एनालिसिस की बात करता हूँ तो थर्ड एनालिसिस मेरा क्या बोल रहा है, ठीक है, थर्ड एनालिसिस मेरा क्या बोल रहा है? तो एनालिसिस थर्ड बोल रहा है if particle, if particle having size, if particle having size, size, if particle having size smaller than concerned size particle, अगर पार्टिकल का size smaller than concerned size particle, smaller than concerned, smaller than concerned size particle, अगर आपके कंसर्न्ड साइज पार्टिकल से कम है वो साइज, तो फिर कैसे देखते हैं? If particle having size smaller than concerned size particle. तो चलो और चेक करते हैं कि कैसा हो रहा होगा, चलो और चेक करते हैं। तो मैंने बोला यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे, मैंने बोला अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो आपको ये समझ में आएगा, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का सिनेरियो देखने को मिलेगा। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो आपको इस तरीके का सिनेरियो देखने को मिलेगा कि ये है आपका कंसर्न्ड साइज पार्टिकल। मैंने बोला ये है आपका कोई भी कंसर्न्ड साइज पार्टिकल जिसका साइज डी है, जो एच हाइट पे रखा हुआ है, जिसका साइज डी है जो किसी एच हाइट पे रखा हुआ है, जो किसी एच हाइट पे रखा हुआ है। मैंने बोला अब हमने इसकी जगह पे क्या कर दिया, हमने इसकी जगह एक छोटा पार्टिकल रख दिया। ये लो, ये छोटा पार्टिकल यहाँ पे इतना सा पार्टिकल है, येलो कलर का इसके ऊपर रखा तो छोटा दिख रहा है। तो मैंने बोला यहाँ पे अगर हमने बात करी तो कंसर्न्ड साइज पार्टिकल का साइज क्या है, मैंने बोला इसका साइज स्मॉल डी है, और इसकी हाइट कैपिटल एच ही है, इसका साइज स्मॉल डी है, या मैं स्मॉल डी डैश बोल देता हूँ, स्मॉल डी डैश बोल देता हूँ। इसका साइज है स्मॉल डी डैश और इसकी हाइट तो एच ही है आज भी। तो आपको ये बात समझ में आया, डी डैश रख दो या डी टू रख दो, कोई दिक्कत नहीं है, इसका नाम डी टू रख दो। ये डी टू है जो कि स्मॉल, जो कि हाइट एच पे ही है, ठीक है सर। अगर ये बात आपको समझ में आती है तो मैंने आपसे बोला कि आपको ये बात पता है कि D two is less than D है, sorry D two is less than capital D है, हाँ सर। तो मैंने बोला अगर मैं इनके डिटेंशन टाइम के बारे में बात करता हूं तो मैंने आपसे बोला कि अगर मैं इनके डिटेंशन टाइम के बारे में बात करता हूं तो डिटेंशन टाइम को हम कैसे देखते हैं, तो मेरा डिटेंशन टाइम बोलता है TD, TD is for detention time for concerned size particle, time is equal to distance upon में स्पीड, स्पीड इज वीएस। और मैंने बोला अगर इसके छोटे साइज पार्टिकल की बात करता हूं तो उसको टीडी डैश बोल देता हूं and that is equal to capital H divided by V S two बोल देता हूं। और आपको ये बात पता रहेगी कि V S two is less than V S रहेगा, क्यों? क्योंकि कंसर्न्ड साइज पार्टिकल का साइज बड़ा है और साइज बड़ा है तो सेटलिंग वेलोसिटी ज्यादा होगी और साइज छोटा है तो सेटलिंग वेलोसिटी कम होगी, तो V S two is less than V S, V S two, ठीक है, तो V S two is less than V S, ठीक है सर। अगर ये बात समझ में आती है तो मेरे को ये समझ में आएगा कि T D is less than T D dash, oh sorry T D dash, हाँ टी डी डैश ही बोल देते चलो, V T D is less than T D dash. तो इसका मतलब क्या है, T D less than T D dash है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जो आपका कंसर्न साइज पार्टिकल है वो कम देर के लिए रहने वाला है, इसका मतलब वो जल्दी सेटल हो रहा है, और जो आपका छोटे साइज का पार्टिकल है इसका मतलब वो सेटल डाउन नहीं हो रहा है। और अगर वो सेटल डाउन नहीं हो रहा है, देखो एक बार वापस से आया क्या कनेक्शन, अरे यार ये क्या हो गया, ठीक है आ गया आ गया आ गया, ज्यादा देर तक सेटल डाउन नहीं होने वाले। और अगर ऐसा हुआ कि TD is less than TD dash, अगर ऐसा हुआ कि TD is less than TD dash, तो हमको ये बात समझ में आ गया कि भाई ये टैंक में ज्यादा देर तक रहने वाला है स्मॉल साइज का पार्टिकल, स्मॉल साइज का पार्टिकल ज्यादा देर तक टैंक में रहने वाला है, ठीक है ठीक है। अगर ये बात समझ में आई तो मैंने बोला नहीं नहीं ऐसे तो मजा नहीं आ रहा है, लेंथ में बात करो, ऐसे तो मजा नहीं आ रहा है, लेंथ की टर्म्स में बात करो। तो मैंने बोला लेंथ के टर्म्स में अगर हम बात करते हैं तो L is equal to किसके बराबर, तो मैंने बोला it is V F into T D के बराबर for concerned size particle, and L dash is equal to V F into T D dash के बराबर। और आपको यहां से ये समझ में आएगा कि एल डैश वैल्यू जो है, L dash is greater than L. यहां से हमको ये निकल के आएगा कंक्लूजन कि एल डैश जो है ठीक है, एल डैश जो है L dash is greater than L, और एल डैश अगर एल से बड़ा है और एल डैश अगर एल से बड़ा है तो मेरे को ये समझ में आया, अगर एल डैश एल से बड़ा है तो मेरे को ये समझ में आया कि ये जो आपका कंसर्न्ड साइज पार्टिकल था ये तो यहाँ पे जाके सेटल डाउन हो जा रहा था, ये जो आपका कंसर्न्ड साइज पार्टिकल था ये तो यहाँ पे जाके सेटल डाउन हो जा रहा था। लेकिन जब हम बात कर रहे थे किसके बारे में, इस स्मॉलर साइज पार्टिकल की बात कर रहे थे, तो ये जो स्मॉलर साइज पार्टिकल है, ये जो स्मॉलर साइज पार्टिकल है, ये क्या हो रहा था कि ये सेटल ही नहीं हो पा रहा था, तो ये सेटल ही नहीं हो पा रहा है, है ना, इस टैंक में सेटल ही नहीं हो पा रहा है और बाहर चला जा रहा है। इस टैंक में स्मॉलर साइज का पार्टिकल, अगर आप कंसर्न साइज से छोटे साइज का पार्टिकल लेते हो किसी एच हाइट पे ही, तो वो पार्टिकल सेटल डाउन नहीं होता है, वो टैंक से बाहर चला जाता है विदाउट सेटलमेंट। इसका मतलब वो पानी के साथ बाहर चला गया, और हम क्या चाहते थे, उसको सेटल डाउन कराना, क्योंकि हम पानी में से सस्पेंडेड सॉलिड को रिमूव करना चाहते हैं। ठीक है, ठीक है, क्योंकि हम पानी में से क्योंकि हम पानी में से सस्पेंडेड सॉलिड को रिमूव करना चाहते हैं। ठीक है सर। हाँ भाई अरिजीत दास, hydrology करवा दो। करवाते हैं करवाते हैं, समय दो थोड़ा सा, अभी ये चल रहा है इसको फिनिश कर लें, थोड़ा समय दो, करवाएंगे बिल्कुल करवाएंगे। ठीक है, तो ये बात समझ में आई सबको? ठीक है सर। लेकिन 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 यहां पे हम बोलते हैं कि अब हम बोलते हैं कि जो स्मॉलर साइज का पार्टिकल है, लेकिन अब मैं क्या बोल रहा हूं बहुत ध्यान से सुनेगा, कि जो स्मॉलर साइज का पार्टिकल है इसको हम किसी भी हाइट स्मॉल एच पर रख देते हैं। ये जो आपका स्मॉलर साइज का पार्टिकल है उसको किसी हाइट स्मॉल एच पे रख दिया, स्मॉलर साइज का पार्टिकल किसी हाइट स्मॉल एच पे रख दिया, ठीक है, किसी हाइट स्मॉल एच पे रख दिया। ठीक है, हमने बोला कि आपका जो पार्टिकल है स्मॉल एच, मतलब आपका जो पार्टिकल है स्मॉलर हाइट का, आपका जो पार्टिकल है कंसर्न साइज पार्टिकल से जो छोटा पार्टिकल है वो उसको किसी हाइट स्मॉल एच पे रख दिया। तो आपको ये बात पता है कि स्मॉल एच, सॉरी, आपको ये बात पता है कि small h is less than capital H, is less than capital H. ठीक है, समझ में ही नहीं आ रहा है। एक दिन में, एक दिन में तो खुद खुदा भी आ जाए तो नहीं समझा पाएंगे, है ना, शुरू से पढ़ना पड़ती है ये सारी बातें, एक दिन में अगर इंजीनियरिंग इतनी आसान होती तो अगर इजी होती तो रिवॉर्ड्स भी इजी होते, समझ रहे हो, रिवॉर्ड्स भी इजी होते। बैंक का जॉब देते हैं, देते हैं ना, और हो जाते सिलेक्ट, तो बैंक वाला जॉब मिलता है, यहाँ पे पीएसयू मिलता है, समझ रहे हो। रिवॉर्ड्स भी डिफरेंट है, सैलरी भी डिफरेंट है, लाइफस्टाइल भी डिफरेंट है, पर्क्स भी डिफरेंट है, और ये सब डिफरेंट के लिए डिफरेंट तरीके से मेहनत भी करना पड़ती है, है ना, डिफरेंट तरीके से मेहनत भी करना पड़ती है। यही तो गेम है, यही तो गेम है, है ना। सिविल सर्विसेज टफ होती है, रिवॉर्ड्स भी डिफरेंट है, है ना, डिफरेंट रिवॉर्ड। ठीक है, चलिए आइए और बात करते हैं। ठीक है, कौन सा सब्जेक्ट है ये? इकोनॉमिक्स है, इकोनॉमिक्स। ठीक है, तो मैंने बोला अगर ये समझ में आ रहा है कि small h is capital H, small h is less than capital H. अभी नहीं, देखो ये ये बात आपने गलत बोल दी चिन्ह में कि अब बता देते हैं सर कि अब देख के, सॉरी विनीत, विनीत अब आपने ये बात गलत बोल दी है कि हमको देख के ही समझ में आ जा रहा है कि कौन सा पार्टिकल सेटल होगा। ठीक है, और वैसे भी एग्जाम में आपको पार्टिकल का साइज बताया जाएगा, एग्जाम में आपको पार्टिकल का साइज बताया जाएगा। ठीक है, तो मैंने बोला यहाँ पे देखना जरा, यहाँ पे कि यहाँ पे आप बोल रहे हैं अगर स्मॉल एच जो है वो कैपिटल एच से छोटा है, हाँ सर सही बात है। और मैंने बोला कि यहाँ पे settling velocity of concern size particle बड़ी होगी settling velocity of small size particle, बोलो हाँ या ना। ये भी तो दो कंडीशन लग गई है अब यहाँ पे, अब यहाँ पे मेरी, ठीक है, अब यहाँ पे मेरी दो कंडीशन लग गई है, VS is greater than VS2 और small h is less than capital H, दो कंडीशन लग गई है। तो अगर मैं यहाँ पे टीडी डैश निकालूंगा, अब मैं यहाँ पे टीडी निकालूंगा तो TD is equal to H upon में वीएस के बराबर, और TD dash is equal to small h upon में वीएस टू के बराबर, TD dash is equal to small h upon में वीएस टू के बराबर। तो अब है ना ये बता पाना मुश्किल होगा मेरे को, अब ये बता पाना मुश्किल होगा मेरे को कि कौन सा सेटल हो रहा है, कौन सा सेटल हो रहा है। तो मैं आपको बताता हूं, किसी एक एच वैल्यू के लिए और किसी एक वी एस टू वैल्यू के लिए ऐसी कंडीशन आएगी, किसी एक एच और किसी एक वी एस टू पे आपको यह पता चलेगा कि आपका जो टी डी डैश है वो टी डी के बराबर हो जाएगा। किसी एक एच, किसी एक स्मॉल हाइट एच के लिए और किसी एक वेलोसिटी वी एस टू के लिए, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो मैंने आपसे क्या बोला कि किसी भी एक एच के लिए और किसी भी एक वी एस टू के लिए एक ऐसी वैल्यू आएगी जिसमें टी डी डैश किसके बराबर हो जाएगा, टी डी के बराबर। और टी डी डैश अगर टी डी के बराबर हो जाएगा तो आपको यह समझ में आएगा, आपको यह समझ में आएगा अरे क्यों भाई, क्यों कर रहा है अरिजीत भाई, मत कर अभी, पढ़ने दे इन लोग को, इन लोग का एग्जाम है तो अभी फिफ्थ सेमेस्टर में मस्त एंजॉय कर अभी, ठीक है। देखना है क्या नाम लिखा है, टाइटल में लिखा है GATE Environmental Engineering, ठीक है। चलो आओ आगे बात करते हैं, छोड़ो उसको, जाने दो यार अभी, ठीक है ठीक है। तो हमने बोला देखो TD dash is equal to TD के बराबर, तो किसी एक कंडीशन ऐसी होगी जब आपके सारे स्मॉलर साइज पार्टिकल क्या हो जाएंगे, जितने भी स्मॉल हाइट एच पे हैं, जितने भी स्मॉल हाइट एच पे हैं वो हंड्रेड परसेंट सेटल हो जाएंगे, जितने भी स्मॉल हाइट एच पे। पर क्या स्मॉल हाइट एच पे सारे पार्टिकल होंगे? नहीं। तो हमको ये समझ में आया, हमको ये समझ में आया, तो हमको ये समझ में आया, बहुत ध्यान से सुनो, इससे हमको क्या मिला, रिजल्ट क्या मिला। तो इससे हमको ये रिजल्ट मिला कि all those particle, all those particle having size, all those particle having size smaller than concerned size particle, ध्यान से सुनना, ठीक है, all those size, all those particle having size smaller than concerned size particle, ठीक है, smaller than the concerned size particle will settle partially. All those particle which is having size smaller than concerned size particle will settle partially. तो इनका जो भी सेटलमेंट होगा, इनका जो भी सेटलमेंट होगा वो क्या होगा, पार्शियल सेटलमेंट होगा। जो पार्टिकल ऊपर हैं वो नहीं सेटल होंगे, जो पार्टिकल नीचे हाइट पे आ जाएंगे वो सेटल हो जाएंगे। तो आपको एक पार्शियल सेटलमेंट वैल्यू देखने को मिलेगी, ठीक है, ठीक है, आपको पार्शियल सेटलमेंट वैल्यू देखने को मिलेगी। अबे टिंडर है क्या ये, क्या बात कर रहा है? नंबर दो, नंबर दो, एक मिनट का काम है ब्लॉक करना। सोच रहा हूं पढ़ ले पढ़ ले पढ़ ले, हो जाता है कई बार दिमाग खराब रहता है करके। एक क्या बात करते हो तुम लोग, तुम लोग को पता भी है? मतलब आ, यू अगर आप सोच रहे हो ना कि you guys going to be an officer, तो you should have that attitude in yourself from from the very beginning कि भाई मैं किससे बात कर रहा हूं, क्या बात कर रहा हूं, पता रहे आपको, ठीक है। स्टिल मैं आज जो भी हूं, मतलब जिस भी स्टेज पे हूं, जहां पर भी हूं, मैं ना अपने टीचर्स को जो जो बात करते हैं या जो भी all those person who have some different knowledge, even they are smaller than, मतलब यंगर देन मी, मेरे को पता है कि how an officer should be treated and how an officer should treat, ठीक है। तो उस तरीके से बात करा करो आप लोग, ठीक है। तो मैंने बोला क्या एनालिसिस मिला आपको, तो एनालिसिस ये हुआ कि all those particle having size smaller than concerned size particle will settle partially. तो अब आपको एक गजब की चीज पता चल गई है, अब आपको एक गजब की चीज पता चल गई है। बोलो क्या वो गजब की चीज ये है कि आपने ये सीखा कि कोई भी साइज जिसका पार्टिकल हमारे कंसर्न्ड साइज पार्टिकल से बड़ा है, ठीक है, तो मैंने बोला all those particle having size bigger than concerned size particle will settle 100%, will settle 100%. If our concerned size particle is available at any level from 0 to capital H, from 0 to capital H, will settle 100%. If smaller size particle is present, if smaller size particle is present, तो 0 to capital, 0 to small h particle will settle and h to capital H particle will not settle, will not settle. क्या ये बात समझे हो? अगर आप तक ये बात पहुंच गई है तो इस एनालिसिस को समझाने में लोगों को सालों लग जाते हैं और समझने में भी, ठीक है, और समझने में भी। तो कह दो अगर ये बात तुम तक पहुंच गई है तो कह दो कि हाँ ये बात समझ में आ गई है, और कमेंट बॉक्स में मेरे को बता दो जल्दी से, और कमेंट बॉक्स में मेरे को बता दो जल्दी से, और कमेंट बॉक्स में मेरे को बता देंगे कि हाँ ये बात आप तक पहुंच गई है। तो आज के मेरे दिन का पढ़ाना सफल हो जाएगा अगर आप तक ये मेरी बात पहुंच गई है तो। आज का मेरा पढ़ाना सफल हो जाएगा अगर आप तक मेरी ये बात पहुंच गई है तो, ठीक है। हाँ भाई, क्या नाम है तुम्हारा? कर्माकर। हाँ तो कर्माकर सुनो, हाँ तो कर्माकर सुनो, फिर सारे लोग लाइक कर दो भाई, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना एक भी लोग, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और अपने लोग से शेयर करा करो, जितने भी आपके दोस्त हैं उन लोग के साथ शेयर करा करो, ठीक है, ताकि पता चले लोगों को कि कहाँ से पढ़ रहे हो, ये ज्ञान कहाँ से आ रहा है, ठीक है, ये ज्ञान कहाँ से आ रहा है। चलो, तो मैंने ये बोला कि हमारे कंसर्न्ड साइज पार्टिकल, हमने ये बोला all the particle, all the particle having size, all the particle having size greater than concerned size particle, greater than concerned size particle, greater than concerned size particle, concerned size particle will settle, will settle 100%, will settle 100%. मतलब smaller size particle, smaller size particle, smaller size particle settle, settle for height, settle for height 0 to small h and will not settle, and will not settle, will not settle for small h to capital H, will not settle for small h to capital H. ठीक है, ठीक है।
आज का पीडीएफ सेंड कर दीजिएगा। आज का पीडीएफ सेंड नहीं हो पाएगा यार, क्योंकि आप लोग देखो ना बोर्ड चेंज करना पड़ रहा है, बार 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 बोर्ड चेंज कर रहा हूँ, है ना, इसलिए आज का नहीं हो पाएगा शेयर। आज का नोट्स आप लोग बना लेना, बाकी फिर मैं कल से पीडीएफ शेयर कर दूंगा। And concern side particle, concerned concerned size particle, concerned size particle कहां से कहां, जीरो से लेके कैपिटल एच में कहीं पे भी हो, हंड्रेड परसेंट सेटल होगा, हंड्रेड परसेंट सेटल होगा। ये तीन बातें सीखी हमने आज, ये तीन बातें सीखी हमने आज, ठीक है। तो ठीक है मेरे चीतो, जाओ और मेहनत करो दबा के, और थोड़े से सेशंस को बढ़ाने की कोशिश करता हूं, एक आध सब्जेक्ट और चालू करने की कोशिश करता हूं, ताकि आप लोग बहुत ही गजब तरीके से आगे की चीजों को देख पाओ। कर्माकर समझ में आया तुमको? कर्माकर समझ में आया तुमको? ठीक है, अगर आपको ये बात समझ में आ गई है तो जरा एक और चीज देखिएगा, मैंने आप लोगों के लिए कुछ बचा के रखा था, है ना। इसमें लिखता तो देखो कितना ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल था, लेकिन ये लगा ही नहीं आज, ठीक है। तो एक और चीज बता रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनेगा। अगर आप लोग चाह रहे हो कि देखो, आप में से कुछ लोग होंगे जो अभी केवल टेस्टिंग मोड पे होंगे कि सर एक बार पढ़ के देख लेते हैं, अच्छा लगेगा तो फिर गेट के लिए प्रिपेयर करेंगे, इजी लगेगा तो, ठीक है, ठीक है। तो मैंने बोला यहाँ पे ध्यान से देख लो। तो अगर आप gate 24 के लिए, अगर आपको लगता है लेट हो गया, तो आप gate 24 के लिए मेरे साथ स्टार्ट कर सकते हो, या आप कोई से भी ईयर सिक्स सेमेस्टर फोर्थ सेमेस्टर वाले हो तो आप यहां से स्टार्ट कर सकते हो। ये बैच जो स्टार्ट होने वाला है सितंबर फर्स्ट से स्टार्ट होने वाला है, अभी से जाके आप एनरोल कर सकते हो, बहुत लिमिटेड लोगों के लिए रहेगा ये, ठीक है। कल कितनी बजे होगा लेक्चर? कल लेक्चर होगा आठ बजे, डेली लेक्चर आठ बजे ही होता है, ठीक है, डेली आपका लेक्चर आठ बजे ही होता है, ठीक है। मैंने बोला इसके अलावा अगर आपको लगता है नहीं मेरे को gate 23 को अटेम्प्ट देना चाहिए, तो gate 2023 के लिए आप अटेम्प्ट दे सकते हो यूजिंग this course, ठीक है, ड्रॉपर बैच के साथ भी और ये लाइव बैच के साथ भी, दोनों में से कोई भी प्लान कर सकते हो। इसका जो कॉस्ट पड़ेगा आपको वो डबल नाइन डबल नाइन पड़ेगा आफ्टर डिस्काउंट। इसका जो कॉस्ट पड़ता है वो अराउंड सिक्स थाउजेंड पड़ता है आफ्टर डिस्काउंट, ठीक है, सिक्स थाउजेंड पड़ता है आफ्टर डिस्काउंट। जो कोड आपको यूज करना है, आपको लगता है कि अगर आप pratik sir के चीते बनना चाहते हो और उन्हीं की गाइडेंस में रहते हो, डेली नहीं होता है, डेली होता है, डेली होता है, डेली आठ बजे होता है, ठीक है। अभी मैं बाहर गया था इसलिए नहीं हो रहा था, बाकी डेली होता है आठ बजे, ठीक है। तो आपको जो कोड यूज करना है वो यूज करना है वाई फाइव हंड्रेड, ठीक है। जो आपको कोड यूज करना है वो यूज करना है वाई फाइव हंड्रेड, है ना। तो आप, ये मेरा पर्सनल कोड है जिसके लिए आप फिर मेरी गाइडेंस में रहेंगे, ठीक है। अब पर डे होगा भाई, ठीक है, हाँ ठीक है। तो ये है पूरा तरीका। तो आप लोग अगर स्टार्ट करना चाहते हो अपनी जर्नी को मेरे साथ तो जस्ट गो विथ it, ठीक है। इसके बाद एक और सेशन अभी मैं लेने वाला हूं, अगर आप लोग देख ही रहे हो तो बता ही देता हूं।
तो मैंने बोला इसके बाद एक और सेशन लेने वाला हूँ, complete information new batch GATE 24 के लिए ऑल ब्रांचेस, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि yes I have to do something और अभी तक सर मेरे पास वो कॉन्फिडेंस नहीं था, अब मैं उस कॉन्फिडेंस को जुटा के अभी से gate 24 के लिए प्रिपेयर करूंगा, तो you can start with this, ठीक है। आप इस, ये जो लेक्चर होगा ये साढ़े नौ बजे होगा, तो साढ़े नौ में बस बीस मिनट बचे हुए हैं, तो मेरे साथ देखो क्या क्या बताने वाला हूँ, तो देखो और फिर हम चीज़ों को स्टार्ट करेंगे। Till then bye bye, thank you so much.